नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में दो बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हुए हैं, जिसमें पहली और सबसे बड़ी खबर है पुरानी पेंशन योजना। पुरानी पेंशन योजना को लेकर के बिहार सरकार की क्या स्टैंड है, क्या पुरानी पेंशन योजना को लागू करने की दिशा में बिहार सरकार कोई कदम उठा रही है या नहीं उठा रही है, क्या पुरानी पेंशन योजना बिहार में चर्चा का विषय बना है अब तक या नहीं बना है, इन सभी को लेकर के जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो आपसे हम साझा करेंगे। साथियों, सभी कर्मचारियों के लिए जितने भी कर्मचारी अब देखिए 60 वर्ष तक सेवा देते हैं, जो उनके उम्र का जो 60 वर्ष हो जाता है वो 60 वर्ष तक सेवा जरूर देते हैं, लेकिन जब बुढ़ापे की स्थिति आती है, जिस अवस्था में अधिक सहारा की अवस्था आवश्यकता होती है, उस अवस्था में जो ये पेंशन की जो बातें हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसान दे रही है नई पेंशन योजना। तो क्या पुरानी पेंशन योजना को लेकर के बिहार सरकार की क्या रणनीति है, क्या जो है सो योजना बना रही है, इसको लेकर के जो भी अपडेट है वो आपसे साझा करने वाले हैं। साथियों, ये वो बुढ़ापे की वो लाठी है जिसके सहारे से बुढ़ापा आसानी से कट सकता है। अब देखिए आगे दूसरी जो खबर है आपका, शिक्षक एवं शिक्षिकाओं के स्थानांतरण को लेकर के। साथियों, आप लंबे समय से देख रहे हैं कि स्थानांतरण को लेकर के बार बार जो है सो शिक्षा मंत्री के द्वारा कई जो है सो अलग अलग जगहों से अलग अलग तरीकों से बार बार कहा जा रहा है कि सॉफ्टवेयर तैयार हो रहा है, तो ये हो रहा है, वो हो रहा है। अब ये लेटेस्ट अपडेट क्या कह रहा है, क्या शिक्षकों का ट्रांसफ़र होगा या सिर्फ शिक्षिकाओं का ट्रांसफ़र होकर के रह जाएगा, इन सभी मुद्दों पर आज के इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे। साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे जब भी हम वीडियो को अपलोड करें तो नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये पेंशन योजना को लेकर के। ये श्री आलोक कुमार मेहता जी जो सदस्य, माननीय सदस्य विधानसभा के हैं, इन्होंने जो है सो अपना ये अपने जो है सो विधानसभा के सत्र में जो पंचम सत्र के दौरान इन्होंने जो है सो प्रश्न पूछा था। और प्रश्न जो है, प्रश्न में इन्होंने क्या पूछा जरा ध्यान से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, दोनों बातें क्या क्या सरकार का जवाब है और इन्होंने क्या प्रश्न पूछी है। प्रश्न में कहा इन्होंने कि क्या यह बात सही है कि वर्ष 2005 के बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मी हेतु, कर्मियों हेतु नई अंशदायी पेंशन योजना लागू है, तो ये बात इन्होंने पूछा है। तो सरकार का जवाब आया स्वीकारात्मक, ये बात सही है। दूसरी बात है, क्या यह बात सही है कि राजस्थान सहित कई अन्य राज्यों में नई पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना लागू की जा रही है? अब देखिए, ये सर्वविदित है, पूरी तरीके से पूरे न्यूज़ में फ्लैश हो रहा है। सरकार का जो राजस्थान की सरकार है ये पूरी तरीके से उसका वीडियो वायरल हो रहा है, लेकिन इनका जवाब क्या है देखिए, राज्य सरकार को वर्तमान में कोई औपचारिक सूचना प्राप्त नहीं है। यहाँ देख लीजिए ये क्या इन्होंने कहा है कि हमें कोई औपचारिक सूचना प्राप्त नहीं है। पता नहीं कान में कौन सी रुई डाल करके मतलब सोए हैं ये लोग, पता नहीं, ठीक है। जो अब तक इनको ये सूचनाएँ पूरी दुनिया में तहलका मचा रखा है, मतलब पूरे देश में समझिए पूरी तहलका मचा रखा है, लेकिन इनके कान पर अब तक जू नहीं रेंगा है। दूसरी बात देखिए, अगली तीसरी बात इन्होंने क्या कहा है, प्रश्न में पूछा गया है, यदि उपर्युक्त खंडों के उत्तर स्वीकारात्मक हैं तो क्या सरकार 2005 के बाद नियुक्त राज्य कर्मियों को पुरानी पेंशन योजना से आच्छादित करने का विचार रखती है? हाँ तो कब तक, नहीं तो क्यों? यानी देखिए प्रश्न बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पूछा गया है। सारी बातें अगर हाँ तो कब तक कीजिएगा, नहीं तो क्यों नहीं कीजिएगा, सारी बातें इसमें समाहित की गई है। तो उन्होंने क्या जवाब दिया है, भारत सरकार के अनुरूप राज्य सरकार के द्वारा वित्त विभागीय संकल्प संख्या उन्नीस दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार पाँच, जो 31 अगस्त 2005 द्वारा एक नौ दो हज़ार पाँच यानी एक सितंबर 2005 एवं उसके बाद नियुक्त राज्य कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना के स्थान पर नई पेंशन योजना लागू की गई है। ठीक है, ये लागू किया गया था। उक्त कर्मी को पुरानी पेंशन योजना से आच्छादित किए जाने का कोई भी प्रस्ताव राज्य सरकार के जो है सो पास यानी इनके विचाराधीन नहीं है। यानी कुल मिलाकर के पूरी तरीके से इन्होंने खंडित कर दिया कि हम पुरानी पेंशन योजना को लागू करने के लिए अभी किसी भी प्रकार की कोई तैयारी नहीं कर रहे हैं। अब देख लीजिए पुरानी पेंशन योजना कितनी ज़रूरी है। अब जहां पर पचास हज़ार रुपये पर लोग रिटायर कर, कर रहे हैं, वहां पर उन्हें पेंशन के रूप में सात सौ से आठ सौ रुपया मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं देख लीजिए किसी किसी जगह पर ये सात सौ आठ सौ की बातें हैं, किसी किसी जगह पर हज़ार तक पहुंच रहा है। तो ये इतनी जो है सो कम पेंशन में कैसे गुजारा हो सकता है किसी इंसान का। अब समझ लीजिए ये बातें, जब जैसे जैसे उम्र ढलता है वैसे वैसे अधिक पैसों की और आवश्यकता हो जाती है, क्योंकि कई तरीके के अभी के समय में खान पान का जो असर पड़ता है शरीर पर, वो खान पान का असर इतना ज़्यादा पड़ जाता है कि बुढ़ापे में कई प्रकार के डायबिटीज़ वगैरह, कई प्रकार के बीपी हाई, ये वो दिस दैट, कई तरह की बीमारियां हो जाती है। अब उसको किस प्रकार से लोग झेल सकेगा, समझिए। यहाँ पर अगर पुरानी पेंशन योजना सरकार नहीं देती है, सरकार के जो एक मंत्री होते हैं, अगर एक बार विधायक बनते हैं, एक बार संसद बन जाते हैं, एक बार मान लीजिए इन तरीके से, यानी वो एक छोड़ तीन तीन चार चार पाँच पाँच पेंशन लेते हैं, लेकिन साठ साल सेवा करने वाले को कुछ नहीं। ये एक प्रकार के समझ लीजिए विडंबनाओं से कम नहीं है। इसके लिए तो बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी ही पड़ेगी। अब हम बात कर लेते हैं साथियों दूसरी खबर की। दूसरी जो खबर थी उसमें क्या कहा गया है स्थानांतरण के मुद्दे पर। ये साथियों आपको तीन चार, सॉरी, चार तारीख का यानी लेटेस्ट अपडेट है, माननीय शिक्षा मंत्री के द्वारा क्या कहा गया है इसको देख लीजिए। यहाँ पर मुकेश कुमार जो हैं यादव माननीय सदस्य विधानसभा के, उनके द्वारा प्रश्न पूछा गया है, क्या यानी प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर, और यहाँ पर जवाब में जो है विजय कुमार चौधरी माननीय शिक्षा मंत्री, उनका जो है ये जवाब क्या है वो देख लीजिए। क्या यह बात सही है कि पंचायती राज संस्थानों में कार्यरत शिक्षकों का स्थानांतरण बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियमावली 2020 के कंडिका 15 के चार में भाग चार के तहत ऐच्छिक स्थानांतरण की सुविधा दी गई है? अब देखिए, पुरुष जो है सो पुरुष वर्ग के जितने भी शिक्षक हैं वो लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं कि कहीं न कहीं स्थानांतरण की प्रक्रिया में मुझे शामिल कर, होने का अवसर प्राप्त होगा। 100 किलोमीटर 150 किलोमीटर दूर से शिक्षक जो है सो कहीं न कहीं रह रहे हैं, दो दो सौ किलोमीटर दूरी से रह रहे हैं। क्या उनको अपने परिवार से मिलने का जो है सो ये अवसर प्राप्त होगा या नहीं? ये बातें स्पष्ट रूप से इन्होंने क्या कही है, जरा ध्यान से सुनिएगा। ये 2020 में जो नियमावली बनी है उसको मतलब सामने रख करके इन्होंने प्रश्न पूछा है। वस्तु स्थिति यह कि 2020 के नियमावली में भी इन्होंने क्या लिखा है, ध्यान से सुनिएगा। वस्तु स्थिति यह है कि बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियमावली 2020 के तहत शिक्षकों के स्थानांतरण हेतु दिशा निर्देश तैयार करने के लिए विभागीय आदेश संख्या बारह दिनांक 12/10/2020 द्वारा समिति का गठन किया गया। समिति के प्राप्त अनुशंसा के आलोक में इन्होंने 2020 में समिति गठित की थी और समिति के अनुशंसा के आलोक में जो अधिसूचित सूचना संख्या आठ सौ पचहत्तर और सात छः दो हज़ार इक्कीस को इन्होंने जो आ, मतलब जो आ, इनका जो टीम गठित किया गया था, जो विभाग विभाग के द्वारा जो समिति गठित की गई थी, वो समिति ने सात छः दो हज़ार इक्कीस को क्या किया, वो अपना जो रिपोर्ट पेश करते हैं और उन्होंने क्या दिया कि शिक्षकों के स्थानांतरण हेतु आवेदन पत्र देने एवं स्थानांतरण संबंधी आवश्यक शर्त का निर्धारण किया गया। इस प्रकार बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियमावली 2020 के तहत नियुक्त शिक्षकों के अंतर नियोजन इकाई यानी अंतर जिला सहित में उपलब्ध रिक्त पद के सापेक्ष एक बार ऐच्छिक स्थानांतरण की सुविधा प्रावधान किया गया है। यानी देख लीजिए, एक बार स्थानांतरण होगा, नियोजन इकाई में हो या अंतर जिला में हो, आप नियोजन इकाई में करा सकते हैं या जिला में करा सकते हैं, लेकिन एक जिले से दूसरे जिले में होना थोड़ा सा मुश्किल दिख रहा है। अंतर जिला की बात की गई है और अंतर नियोजन इकाई। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा एक बात कि जो है, जो रिक्त पद होगा वो उनके रिक्त, उनके अकॉर्डिंग होगा। अगर कोई मैथ के शिक्षक इधर हैं और उधर भी मैथ का पद अगर खाली है तो ही वहाँ पर उनका स्थानांतरण हो पाएगा। अगर यहाँ इंग्लिश के शिक्षक हैं और वहाँ मैथ का पद खाली है तो वहाँ पर उनका स्थानांतरण नहीं होगा। स्थानांतरण हेतु आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रियाएं ऑनलाइन करने हेतु सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है। यानी देखिए, सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है, कब तक सॉफ्टवेयर तैयार होगा ये बातें इसमें नहीं कही है। अगली प्रश्न इन्होंने क्या पूछा कि यदि उपरोक्त खंडों के उत्तर स्वीकारात्मक हैं तो सरकार वर्णित नियमावली के अनुसार शिक्षकों का स्थानांतरण का विचार रखती है, नहीं तो क्यों नहीं।
यानी स्पष्ट है कि इस खंड का उत्तर ऊपर में दिया जा चुका है। देख लीजिए, ये बातें स्वीकारात्मक हैं, स्थानांतरण की प्रक्रियाएं होगी, लेकिन कब होगी ये बातें क्लियर नहीं की गई है। सॉफ्टवेयर का हवाला दिया गया है, सॉफ्टवेयर का एक बार ट्रायल भी इन्होंने कहा था कि हो गया है, लेकिन सॉफ्टवेयर कब तक जो है सो जारी किया जाएगा और कब तक स्थानांतरण की प्रक्रियाएं की जाएगी ये अभी तक क्लियर नहीं है। साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ जितने भी आपके मित्र बंधु होंगे वहां तक आप शेयर कर दीजिए। साथियों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।